मास्टूइबेशन इसके बारे में मैं कुछ अधिक जानकारी देने के लिए आपके सामने फिर से खड़ा लेंगिक उत्ते जना खुद को देना ये बहुत बच्पन से शुरू होता है मतलब जैसा बच्चों को जैसा सवा देड़ साल दो साल के बच्चों को उंगलिया मुँ में डालने से जो उनको आनन आता है वैसे ही आनन 15 से 19 मेने के उमर में बच्चों को अपने लेंगिक पार्ट जो है लेंगिक भाग जो है शरीर के उसको हाथ लगाने से उमको वहां से शुरुवात होती है अल्फ्रेड किन से इन्होंने रिसर्च में ऐसा बताया है कि सभी लगबख सभी 100% मेल्स पुरुष और 75% स्थ्री महिलाएं अपने जीवन में कभी ना कभी हस्त मेथुन या सेल्फ स्टिमूलेशन मास्टूबेशन करती है हस्त मेथुन इसका मतलब यह है कि खुद से या खुद के हाथ से कियावा मेथुन इसको बोलते हस्त मेथुन जैसे बच्चा उमर में आता है मतलब बच्चे का आदमी बन जाता है बच्चे का पुरुष बन जाता है जो 12-13-14 साल से शुरू हो जाता है जैसे उसको सेकंडर यह च्छा हो जाती है कि अपोशिट सेक्स से बातचीट करना उसमें उसको मजा आता है और फिर जो निसर्ग है नेचर जो है कुद्रत वो चुपने बैठने देदी वो कुछ ना कुछ वो करने के लिए उसको स्टिमुलेट करते रहती है मतलब उतना उसको इतनी उत्ते जना आती है कि खुद के कपड़े भी घस गए लेंगी कवयों को तो उसको उत्ते जना आते रहे दिए पिर उसको मालूम होता है कि अपने कपड़े यदी घस घिसते हैं तो उसको उत्ते जना यदि अच्छा लगता है और फिर धरे-दिरे वो खुद ही सिख जाता है कि खुद के शिसन को हाथ से इलाना और उसमें उत्ते जना जब आती है तो उसका आनन लेना अब यह बहुती न ाता है मतलब हाथ का छित मना के एसा उपर-नीचे होता है ईसेक्स में कmile शिसनों जो है यव वी टीтории जा सृ जो और ऐस्त मेहतुन और वे वीरे का नाश्म नहीं करना चीए एक विर्य का बुन वह अस्झ खुन के बुन के बराबरी का है एक विर्य का बुन असी खून के बुन के बरापरी कहा है यदि यह गलत फेमी लोगों के दिमाग में है और वो यदि इतना विर्य बाहर निकाल रहा है तो फिर कमजुर आना नैचरल है उसको कमजुर वैसी आना शुरू हो जाता है उसकी भूग कम हो जाती खाना कम खाता गि कभी चरचा होती नहीं है वो अपने दोस्तों से बात करता है लतilate है रहा है और अच्छा हня करता है अच्छां करशा है और फिर वह और अंदर-अंदर घुसते जाता है दिमाग में हस्तमे ह starters कीटना खाना खहते हम वैसे जितनी शेक्स की इच्छा होती है जितने बार अच् बहार कोई वेश्चा के पास में जाएंगे ने क्योंकि उनको घर में आनना जाएगा हस्तमे तुन करना शादी के पहले एकदम नौर्मल है शादी के बाद में भी नौर्मल एदी पतनी बीमार है वो उसको प्रेग्ननसी है घर बदारना हुई है या कोई कारेंट से वो बाहर में तुन करना ही पढ़ता है और वह था इसमें आनना आता नहीं तो वहुता है फिर obsessive compulsive disorder otherwise हस्तमे तुन करना नारम है हस्तमे तुन में कितना भी विर्य कैया तो भी कोई प्राब्लम नहीं है अधुन से विर्य नाश हुआ तब ही कुछ प्राब्लम नहीं है मैं अर्दम य बच्चा जो है लड़का वो पुरुष बन जाता है तो अंदर जो थाइलिया है लोगों को यह लगता कि अंदर बहुत बड़ा स्टोर आउस है और वो स्टोर आउस पुरा भरा हुआ है यह दि मैं खाली कर दूं थाइलिया तो फिर मैं आद्मी में रहूंगा नहीं ऐसा कु करने के समय विर्य बाहर जाएंगा या पेट के ऊपर प्रेशर देते हो तो प्रेशर से विर्य बाहर जाएंगा या फिर कोई लड़की देखते तो तब विर्य बाहर जाएंगा उसको स्परमेंटर के बोलते है विर्य अंदर जमा करने के लिए कोई टैंक नहीं है कोई कुछ नहीं तो हस्तमेतुन से जो अपराधिपन की भावना एक गिल्द फिलिंग है हस्तमेतुन करने से मेरा लिंक छोटा हो गया तेड़ा हो गया यह जो लोग बोलते हैं यह सब गलत विमी है लोगों ने इसके अधिक जानकारी ये मेरे और Caribbean आप देख सकते है और अपना समाधान कर सकते हैं जो आपको इसके कि भी उनका इलाज करते हैं और सेक्स काउंसिलिंग करके भी इलाज करते रहते हैं तो आप बेशक कोई भी हिच-किच न रखते हुए आप हमें कॉल करो हमारे लोगे आपको हमारे एसिस्टेंट डॉक्टर जवाब देंगे मैं आपके कॉल लूँगा और आपका समस्या मास्ट्रिवेशन के आदते मैंने बहुत विरेका नाश किया है लोग खुद कुछी कर ले तो यह सब गलत है यह करना नहीं चाहिए यह ऐसा जो है यह सब गलत फेमिया निकलना चाहिए मास्ट्रिवेशन मारमले फिर से लास बोल रहा हूँ और कितना भी किया तो भी उसमें कुछ नुकसान है नहीं वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धिन्यवाद थेंक्यों बेरिमच्छ बहुत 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 बचल स靠क दो है यह वीडियो देकितना भी ते कर दो जबचल सक्तरना चाहिए